अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल Maa Nahi Saas Hoon Main जो कि अपने इख्तिताम को पहुंच चुका है। कल आप इस ड्रामा सीरियल की second last episode देखेंगे। अरूज जो कि आखिरकार अपना केस जीत जाती है। अदालत इस नतीजे पर पहुंचती है कि मरहूम वकार अहमद की बेटी दरअसल अरूज अहमद ही है, जो कि इस पूरी जायदाद और बिजनेस की भी हकदार है। कोर्ट में उसे इंसाफ मिल ही जाता है। ऐसे में सलमान और अदरीस मियाँ की परेशानी का तो कोई ठिकाना ही नहीं रहता। अरूज अपनी अरीज, महरीन बेगम और वसाई के साथ अपने इस घर में वापस आती है। उसी वक्त कोर्ट के ऑर्डर्स के डॉक्यूमेंट्स टेबल पर दे मारे। ये रहा कोर्ट का ऑर्डर। अब तो किसी बदगुमान को गुमान नहीं रहा कि मैं इस घर की मालकन नहीं हूँ। शाइस्ता बेगम ने सुना वो तो साकित रह जाती है। अदरीस मियाँ को उसी वक्त देखती हैं। अरूज भी साफ कह देती है, आप लोग इस घर से दूर जा रही हैं, लिहाजा आपके रहने का इंतजाम मैंने कर दिया है, लेकिन आज की रात किसी गैर की सूरत हम अपने घर में नहीं देखना चाहते। और उसी वक्त इन पर चिल्लाती है, इसलिए लिहाजा हमारे घर से निकल जाओ। अब ताई जान से ये रवैया तो बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होता। उसी वक्त अपने कमरे में चली गई और चीजों की तोड़-फोड़ करना शुरू कर देती है। इतना तक कि पागलपन के दौरे पड़ना शुरू हो गए। नहीं जाऊंगी मैं अपने घर से। जबकि दूसरी जानिब मास्टर साहब और नसीमा बहन तो बहुत ज्यादा परेशान हैं। उनके खदशात तो बढ़ते चले जा रहे हैं कि जिन लोगों ने इस पैसे और दौलत के लिए इतना कुछ कर डाला तो वो घर से आसानी से नहीं निकलेंगे। अब ये तो अरूज की बेवकूफ़ी है कि वो खुद ही घर चली आई, हालांकि उसे सिक्योरिटी करनी चाहिए थी तब यहाँ पर आती, ताकि अदालत ही अपने स्टे ऑर्डर पर सारा घर खाली करवाती। इतना तक कि इनके खिलाफ मुकदमा भी दायर करवाती कि अगर मुझे या मेरी फैमिली में से किसी को भी नुकसान पहुंचा तो इस सब के जिम्मेदार यही लोग ही होंगे। फिर जिसका डर था वही होता है। अरूज जो अपनी बेटी अरीज को कमरे में लिटा कर ही गई थी, उसका ध्यान दूसरी तरफ बंटा ही था कि अचानक से उसे अरीज याद आ जाती है। उसी वक्त भागते हुए कमरे में जाती है तो अरीज नहीं होती। उसका खदशा, उसका डर तो और ज्यादा बढ़ जाता है। तभी इस ताई जान को ढूंढते हुए आई तो देखती क्या है कि ये ताई ताई ना बल्कि जल्लाद ही बन गई। ऊपर छत से इस बच्ची अरीज को फेंकने के दर पर है। ये देखकर अरीज का दिल तो जैसे हाथ में ही आ गया हो। उसी वक्त चिल्लाती है, सभी वहां पे आ जाते हैं। ये ताई चिल्लाती है, दूर रहो मुझसे। अरूज तो ज़ारो कतार रोने लगी, ये मासूम है, इसका क्या कसूर है। तो महरीन बेगम भी उसकी मिन्नत समाजत करती हैं, मेरी बेटी से उसकी खुशियां मत छीनो। तो वो हंसने लगी, बल्कि तंजिया मुस्कुराती है। खुशियां? किस खुशियों की बात कर रही हो? मैंने इसे 20 साल पहले कचरे में फेंक दिया था। ये सुनते ही सारे दंग रह जाते हैं। ये बात तो किसी ने ना सोची थी कि अरूज की गुमशुदगी के पीछे यही इसी का ही हाथ था। ये तब की बैर रखती थी, आज ये हकीकत भी सामने आ गई। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि और हकीकत भी खुलेगी कि उस वक्त अरूज पर जो कातलाना हमला हुआ था वो हमने ही करवाया था, मगर ये तो इसकी किस्मत अच्छी थी जो बच गई। ये सुनते हुए अरूज और सभी के पैरों तले जैसे जमीन निकल जाएगी कि ये लोग इतने खतरनाक हैं, इन्होंने कभी सोचा ही ना था। अब व्यूअर्स, ड्रामे का दी एंड है और कोई ना कोई ट्विस्ट तो आना ही चाहिए। हो सकता है इसी वक्त सलमान ही यहाँ पे आ जाए। खैर वो शख्स बेहिस तो निकला ही है, हो सकता है अपनी इस बेटी को इस हालत में देखकर उसका दिल कुछ पिघल जाए और वो अपनी माँ से इस बेटी को रिहा करवा ले, और तभी इसी नतीजे में छीना झपटी में यही ताई जान ऊपर से गिर जाए और फिर सारी उम्र बैठे ये व्हील चेयर पर या फिर मौत के घाट ही उतर जाए। तभी तो इन लोगों का अंजाम इन्हीं के हाथ ही लिख दिया जाएगा। मगर व्यूअर्स देखते ये हैं कि ट्विस्ट अब क्या आता है।
आपके ख्याल में ड्रामे के दी एंड पर क्या इस तरह से ट्विस्ट आने वाला है? इसके मुतालिक हमें अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा। मजीद ड्रामा रिव्यूज़ के लिए आप देखते रहिए Urdu tv.